गुड आफूनून एब्रीवन इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कूस दा साइट ऑफ इस टोनेज देखा था और इस टोनेज में मैं उम्मीद करता हूं कि अब तक आपको यह पता चल गया होगा कि स्टोनेज को तीर भागों में बाटा जाता है पहला पहले लिथिक सेकंड मे किस पलियोलिथिक साइट के हैं तो अब यह डिसकस करने से पहले दो तीन चीज़े अगर आप याद रखेंगे तो आपके लिए हिस्ट्री थोड़ी सी आसान होगी पहला तो यह कि एज ऑफ अर्थ याद कर लिजे कि पिर्थिवी का जो एज है वो 4.5 बिलियन येर्स है 4. 4.5 बिलियन येर्स जो है वो एज अफ अर्थ है तो नार्पली ये straight कोशन भी आयो है बहुत सारे state civil services में कि बताइए ये एज अफ अर्थ क्या है तो 4.5 बिलियन येर्स और पहले ऐर्थ किया है तो जो पलियोलिथिक जो stone phase हम लुब डिसकस कर रहे हैं इसका time period है 5 लैक बी सार्ट हो रही है और सेकेंड जो इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि हम लोग बीसी में डिल करेंगे बीसी मतलब बिफोर क्राइस तो बीसी में सब चीज अपोजिट चलेगा अभी जैसे कि कौमन इरा चल रहा है एडी चल रहा है एडी को ही सीई भी कहते हैं तो अभ nature of question कि किस type के question आपको इन topic से आ सकते है तो सबसे एक hot favorite जो nature of question होता है वो होता है match the following की आपको एक तरफ से site के नाम दे दिये जाएंगे और दूसरे तरफ से जगह दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि बताइए कौन सा site वो किस जगह पे है तो एक तो यह याद रखिएगा और दूसरा जो question बन सकता है वो आपको number of sites को jumbled up कर दिया जाएगा मतलब दो options दे देंगे आपको tonage के और 3-4 site का नाम दे दिया जाएगा आपका इंदस valley का और कहा जाएगा कि बताइए इसमें से कौन सा sites जो है वो storage का है तो इस type के framework के questions आपको मिलेंगे exam में तो चलिए discuss करते हैं हम लोग sites, location तो सबसे पहले तो हम लोग discuss करेंगे paleolithic phase का जो सबसे पहला phase है जो की है आपका lower paleolithic तो lower paleolithic का पहले time period याद रखिए lower paleolithic का time period है आपका 5 lakh BC to 50,000 BC 5 lakh इसा पूर्फ से लेकर 50,000 इसा पूर्फ तक का जो काल है उसको हम लोग lower paleolithic phase कहते हैं और इस time period में जो इंसान के हथियार होते थे जो tools होते थे वो काफी crude होते थे और काफी heavy होते थे तो इनमें जो important tools याद रखने हैं वो याद रखिएगा hand axes, cleavers and choppers तो hand axes, cleavers और choppers जो हैं यह आपके lower paleolithic के tools हैं और sites याद रखिए कि कहां-कहां sites हमें मिले हैं lower paleolithic के तो सबसे important site है Swan Valley Swan Valley जो है वो पंजाब का जो पाकिस्तान प्रविन्स है सबसे वहाँ पे है Swan Valley के बाद जो important site है वो है आपका बेलन वैली बेलन वैली आपका मिर्जापूर में है मिर्जापूर UP थर्ड है आपका डिडवाना डिडवाना जो है वो आपका राजस्थान में है next important site जो है lower paleolithic का वो है भीमबांद भीमबांद मुंगेर में है तो यह आपके BPSC के लिए important option है भीमबांद जो है वो lower paleolithic का site है तो lower paleolithic के site हमने क्या क्या discuss कर लिए पहला याद रखिए Swan Valley Swan Valley आपका पंजाब पाकिस्तान second आपका है डिडवाना डिडवाना आपका राजस्थान हो गया third हो गया बेलन वैली बेलन वैली आपका हो गया मुर्जापूर यूपी फिर भीमबांद भीमबांद आपका हो गया मुंगेर बिहार उसके बाद भीमबेट का caves भीमबेट का caves again यह बहुत important है यह MP में है मदप्रदेश में और भीमबेट का caves जो है वो गुफा हैं जिसमें अर्ली मैन के अर्लियर पेंटिंग्स है मतलब पहली बार इंसान में जो पेंटिंग बनाई है वो हमें भीमबेट का caves में मिलती है तो भीमबेट का caves important है मैंने आपको बताया कि hand axles है cleavers है choppers है फिर sides याद रखिएगा तो यह था आपका lower paleolithic lower paleolithic के बाद आपका आता है middle paleolithic middle paleolithic का time period है वो है 50,000 BC to 40,000 BC 50,000 to 40,000 BC जो है वो आपका middle paleolithic है और इसमें आपका जो tools होगा वो होगा आपका flex flex important tool है flex जो हता है वो छोटे नुकीले टुकडो को कहते है तो अब तक middle paleolithic तक इंसान को यह समझ में आ गई थी कि वो बरे पत्थर को तोरके छोटे नुकीले हतियार बना सकता है तो उसको flex कहते है तो flex आपका middle paleolithic का important event है और इसके जो sides है sides भी लगबग आपके lower paleolithic के जो sides है वो ही middle paleolithic की है सिर्फ इसमें थोड़ा सा addition कर लिजेगा जैसे कि अब जो इनसान है वो थोड़े से तुंग भद्रा या फिर south में जो नर्मदा रिवर वैली है वहां तक पहुँच रहा है तो यह कुछ side है middle paleolithic के लास्ट है आपका upper paleolithic upper paleolithic का event तो आपको पता ही है कि इसमें homo sapiens का arrival है और homo sapiens का arrival के बाद यह ice age का last phase भी है ice age आपको पता है total 5 ice phase हुए है और सबसे जो last phase हुआ है वो upper paleolithic में हुआ है और जो हतियार होगा वही होगा इसमें अगें नुकीले हतियार का use होगा तो blades जो है वो आपको upper paleolithic से आने लगेंगे तो यह कुछ चीजे हैं जो आप याद रखेगा और इससे से related आपके question आएंगे next video में we will discuss mesolithic and neolithic till then take care and happy preparation